नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं vinay tiwari एक बार फिर आपके अपने परिवार SSC adda 247 में हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी साथी जल्दी से जुड़ जाइए, फिर हम लोग आज का जो हमारा ये सेशन है हम उसे स्टार्ट करेंगे। आप सभी साथी जल्दी से जुड़ जाएंगे और सेशन को जितना ज्यादा आप शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए, जितना ज्यादा आप लाइक कर सकते हैं लाइक कर दीजिए, और जिन भी साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस जरूर करें। आप सभी साथियों को पता है कि आपका जो ये चैप्टर है sitting arrangement का, आज आपका एनटीपीसी सीबीटी 2 का एग्जाम हुआ है, उसमें पांच पांच छह छह क्वेश्चन आए हैं आपके sitting arrangement के टॉपिक से। इसका मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका ये हो चुका है sitting arrangement, और आपके mts के एग्जाम में दो क्वेश्चन तय है, आएगा ही आएगा। तो क्यों ना हम इस चैप्टर को इतने अच्छे से जान लें, समझ लें कि हम लोग आराम से कर सके सारी चीजों को यहाँ पर, ठीक है। तो सभी साथी जल्दी से जुड़ जाएंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर लेंगे जिन भी साथियों ने अभी तक शेयर नहीं किया है, लाइक कर लेंगे जिन भी साथियों ने लाइक नहीं किया, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। जोड़ लीजिए आज सभी को यहाँ पर, क्योंकि अगर आज ये चैप्टर सीख लिया तो मैं सच बता रहा हूं आप पेपर करने के लायक हो जाओगे, आप mts का पेपर करने के लायक हो जाओगे। और मैं इस चैप्टर के बाद आप लोग को mts का एक पेपर, बाकायदे पूरा पेपर जिस डेट को आया था वो पेपर लेकर आऊंगा और दिखाऊंगा कि कौन-कौन से कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, बाकायदे डेट वाइज दिखाऊंगा कि इस डेट का ये पेपर है, देख लो इस शिफ्ट में पेपर हुआ था, तब पता चलेगा आपको कि किस तरीके की पढ़ाई मैंने आप लोगों को यहां पर करवाई है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको बहुत अच्छे लेवल की तैयारी कराई है मैंने यहां पर, एक एक चैप्टर हो, एक एक टाइप के क्वेश्चन हो, सब कुछ कराया है यहां पर, ठीक है ना। बिल्कुल हो जाएगा बेटा, बिल्कुल आराम से हो जाएगा क्वालिफाई, ठीक है। चलिए अच्छा देखिए, अगर मैं यहां पर बात करने की कोशिश करूं जी <clears throat> तो बोला है आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, साथ गुजरी वो मुलाकात याद आएगी। हाँ, आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, साथ गुजरी वो मुलाकात याद आएगी, पल भर के लिए, पल भर के लिए जी, पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा जब आपको मेरी कोई बात याद आएगी। क्या मतलब है इसका, समझ रहे हो? ये लाइन क्यों है? ये लाइन प्यार मोहब्बत वाली तो है ही, लेकिन आपसे एक लगाव है। हाँ, जब आप कोई चीज गलत करते हो ना, जब आप नहीं पढ़ते हो मन से और आप हमसे प्रॉमिस करते हो कि नहीं सर आज हम इतने क्वेश्चंस लगा लेंगे, तो वो सारी चीजें ना जब आप शीशे में देखते हो तो रहते रहते कई बार याद आ जाती बात कि सर ने उस दिन हमसे ऐसा कहा था और हमने ये नहीं किया, हमने सच से झूठ बोला। तो ये सारी बातें ना रह रह के याद आती हैं। जब कभी हम कुछ गलत करते हैं तो हमें बार बार रियलाइज होता है। तो भाई साहब मैं याद आऊंगा भूत बन के। विक्रम बेताल की कहानी सुनी है ना, अगर आप पेपर अच्छा करके आओगे तब तो मैं बेताल ऐसा छोड़ के चला जाएगा, लेकिन अगर आप पेपर में कुछ गड़बड़ करके आओगे तो विक्रम बेताल की तरह मैं आपके पीछे पड़ा रहूंगा। समझ में आ रही बात? <clears throat> चलिए साथी देखिए, अगर हम लोग बात करें बेटा तो आप लोग को पता है, बता दूं संकल्प 2.0 बैच mts का जो है स्टार्ट होने जा रहा है 20 मई से, तो अभी भी मौका है, इस बैच से जुड़ लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद havaldar का 3.0 बैच जो है वो आपका शुरू होने जा रहा है, कब से? 20 मई से। आप लोग को जुड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पे जाना है और वाई चार सौ इकसठ कोड लगाना है और ज्वाइन कर लेना है, ठीक है मेरे दोस्तों। और सबसे अच्छी बात, आप अलग से बैच ज्वाइन करोगे उससे अच्छा है कि अभी महापैक पे अभी डबल वेल्टी चल रही है बेटा, अभी भी डबल वेल्टी चल रही है। मैं तो बस एक ही चीज सजेस्ट करूंगा, वाई चार सौ इकसठ कोड लगाओ और ऐप के कॉइन्स यूज करो और जाके महापैक से जुड़ जाओ, क्योंकि इसमें लाइव क्लास तो है ही, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाएगी और ई बुक्स भी आपको मिल जाएंगी। तो हर चीज का सोल्यूशन mts का महापैक केवल mts की तैयारी करने वालों के लिए। लेकिन अगर आप mts के साथ सिलेक्शन पोस्ट आ रहा है 10 मई को, सिलेक्शन पोस्ट आ रहा है 10 मई को, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल आ रहा है बेटा 17 मई को, उसके बाद mts का 5 जुलाई को एग्जाम है। तो इन सब की तैयारी के लिए एक पूरा का पूरा SSC का महापैक अभी डबल वेल्टी है, अभी तुरंत चले जाओ, तुरंत लेके आ जाओगे तो भी आपको ये बेनिफिट मिल जाएगा, क्योंकि कभी भी ये डबल वेल्टी बंद हो सकती है। वाई चार सौ इकसठ कोड लगा के और कॉइन्स यूज कर लेना, ऐप के कॉइन्स यूज कर लेना, तो ये उन्नीस सौ तेरह रुपए में मिल जाएगा आपको, उन्नीस सौ तेरह रुपए में, ठीक है। चलिए तो अब हम आज के सेशन की शुरुआत करने जा रहे हैं sitting arrangement की। अब लेकिन एक बात इसमें ध्यान से सुनिएगा, एक सेकेंड, sitting arrangement की हम शुरुआत करने जा रहे हैं, यहां पर एक बात को और ध्यान से सुनिएगा आप सभी लोग। देखिए <clears throat> जब हम बात करते हैं बेटा sitting arrangement की, sitting arrangement की बैठक व्यवस्था, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों? बैठक व्यवस्था। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? बैठक व्यवस्था। इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? बैठक व्यवस्था। तो बैठने की व्यवस्था क्या है उसे हमें समझने की जरूरत है। देखो बेटा, जब जब बैठने की व्यवस्था लाइन में होती है तब तब जो आपका दायां और जो आपका बायां, आपका दायां यही है ना देखो, और आपका बायां यही है ना, तो आपका दायां और आपका बायां जो है वही पूरे क्वेश्चन का दायां और बायां होगा, राइट और लेफ्ट होगा, बिल्कुल आपके दाएं बाएं की तरह, ठीक है। ये लाइन की बात कर रहा हूं मैं आपसे, ठीक है। उसके बाद जो दूसरी बात आती है वो आता है गोले में बैठाने की, और लाइन और गोले का ही प्रश्न आता है। आज के पेपर में एनटीपीसी के भी धुआंधार क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे, ठीक है ना। चलो यहां पर ध्यान से देखना। तो जब हम बात करते हैं गोले की, मान लो ये चार लोग हैं किसी गोले पर बैठे हैं और अंदर की तरफ देख रहे हैं, तो ये दायां और ये बायां हुआ। मैं सब कुछ समझा रहा हूं, जैसे बताते चल रहा हूं लिखते चलो, यही आपको सिलेक्शन दिलाएगा, ठीक है ना जी।
तो ये दायां और ये बायां, तो अगर केंद्र में देख रहे हैं तो दायां बायां ये हुआ। दायां कैसा हो गया बेटा, अगर देखो तो एंटी क्लॉकवाइज, और बायां कैसा हो गया मेरे दोस्तों, तो दैट इज क्लॉकवाइज। दायां हुआ एंटी क्लॉकवाइज, बायां हुआ क्लॉकवाइज। ऐसे अगर हम लोग बात करें यहां पर, अगर बाहर की तरफ देख रहे हो तो ये दायां और ये बायां, दायां हो गया क्लॉकवाइज और बायां हो गया एंटी क्लॉकवाइज। ये रहा। आ रही बात समझ में सभी को? तो बस ये बात इतनी सी लिख लो। और अभी मैं अब आपको क्वेश्चन बेसिक एक एक चीज सिखाने जा रहा हूं। जल्दी से आ जाइए सभी दोस्त यहां पर। चलो ध्यान से देखो, यहां आओ। अब मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। क्वेश्चन पढ़ते हैं बेटा। बोला है छह विद्यार्थी A B C D E F एक बेंच पर बैठे हैं। बेंच ऐसे सीधी होती है ना, हमने बेंच बना दी। तो एक दो तीन चार पांच और छह लोग हैं, छह लोग बैठेंगे। ये दायां हो जाएगा और ये बायां हो जाएगा। छह लोग हैं, छह लोग ऐसे बैठेंगे। अब देखो ध्यान से क्या बोला है, बी एफ और डी के बीच में बैठा है। क्या अभी आप बता सकते हो? नहीं। तो देखो इसको कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखेंगे। बी जो है वो एफ या डी के बीच में बैठेगा, ऐसे। एफ या डी के बीच में कौन बैठेगा? बी। देखो ऐसे लिख लिया, एफ या डी के बीच में कौन आएगा? बी आएगा। आगे देखो, ई ए और सी के बीच में आएगा। ई किसके बीच में आएगा? ई आएगा ए और सी के बीच में। हमें नहीं पता कि ए इधर होगा या इधर होगा, इसलिए इसको अभी ऐसे लिखा। देखो दोनों बात को बहुत आराम से समझिए और बनाते चलिएगा। बी एफ और डी के बीच में बैठा, ई ए और सी के बीच में बैठा। आगे देखो, ए एफ और डी के बगल में नहीं बैठा। ए जो है एफ और डी के बगल में नहीं बैठेगा, यानी ए सुन लो, ए ना तो एफ के बगल में आएगा और ना ही डी के बगल में आएगा। आगे देखते हैं यहां पर सी डी के बगल में नहीं है और सी डी के बगल में नहीं है। लो, सी भी डी के बगल में नहीं है। अब आपको बताना है, बताइए ए के ठीक बाईं ओर, ठीक दाईं ओर कौन बैठा है, ए के ठीक दाएं कौन बैठा है, ये बताना है। अब इसको कैसे शुरुआत करें, ध्यान से देखो। अगर आप गौर से देखो, एफ और डी को बैठाते हो तो यहां पर ए और सी है, ए और सी यहां पर रिलेट कर रहा है। यहां पर एक लाइन और बोला है कि एफ और डी के बगल में ए नहीं आएगा। अब शुरुआत करनी है हमारे को, कैसे बनेगा, क्या करें, अब अजम्पशन लेना हमें शुरू करना पड़ेगा। देखो ध्यान से, अगर मान लो, सुनो, अगर मान लो हमने डी यहां रखा तो डी और बी के बीच में कौन आ जाए, डी और एफ के बीच में बी आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> अब बच्चा ए और सी के बीच में ई आएगा, तो देखो ए और सी के बीच में कौन आ जाएगा, ई आ जाएगा। ए और सी के बीच में ई आ जाएगा। ये हमने अजम्पशन माना और इससे हमने कर दिया। यस या नो?
हाँ ध्यान से देखो अब, लेकिन क्या सारी लाइनें फुलफिल हो रही हैं? ए एफ या डी के बगल में नहीं है, ए ना तो एफ के बगल में आएगा और ना डी के बगल में आएगा, इसका मतलब यहां गड़बड़ है। अब यहां पर हमें क्या करना चाहिए, यहां से अगर हम सी ऐसे कर दें, देखो यहां पर अगर हम सी कर दें और यहां पर अगर हम क्या कर दें, ए कर दें, तो देखो हमारी बात बन सकती है। देखो ए के बगल में ना तो एफ आएगा, ए के बगल में नहीं आएगा, ना तो ए के बगल में डी आएगा। देखो हट गया ना, ए इसके बगल में भी नहीं है, इसके बगल में भी नहीं है, सी डी के बगल में नहीं है, देखो सी डी के बगल में नहीं आया, तो सारा का सारा ये बन गया। यहाँ पर देख लो सारी लाइनें पूरी हो गई, बना के देख लो जल्दी जल्दी। हाँ अब क्वेश्चन क्या पूछा, अगर आप यहां पर देखो ये बना आपसे, लेकिन अब सारी लाइनें पढ़ लो, क्या मैच हो रही हैं या नहीं हो रही, ये मैटर करता है यहां पर, ठीक है ना। अब यहां पर गौर से देखिएगा, क्वेश्चन ने बोला है बी एफ और डी के बीच में बैठा है, बी एफ और डी के बीच में बैठा हुआ है, ई ए और सी के बीच में है, ई जो है वो ए और सी के बीच में बैठा है, ए एफ या डी के बगल में नहीं बैठा, ए एफ या डी के बगल में नहीं बैठा है, हाँ सी डी के बगल में नहीं बैठा है, सी डी के बगल में नहीं बैठा है। लेकिन अब क्वेश्चन तो पढ़ो पहले, क्वेश्चन ये कहा है ए के ठीक दाएं। अब एक बात बताओ, अगर हमने ये बनाया तो ए के दाएं तो कुछ आएगा ही नहीं, बड़ा गड़बड़ हो गया हमारे साथ। अब जब ये ऐसे बना तो इसको उल्टा बनाने की कोशिश कर दो, सारा का सारा आंसर सही। देखो कैसे, ये रहा ए, ये रहा ई, ये रहा सी, ये रहा एफ, ये रहा बी और ये रहा डी। क्यों? क्योंकि इस वाले में तो ए और डी के बगल में आया नहीं, लेकिन यहां देखो इस वाले में बन गया। इस वाले में गलत क्यों हुआ? इस वाले में गलत इसलिए हुआ क्योंकि एक ठीक के दाएं कोई नहीं आ रहा था। अब देखो यहां पर चूंकि F और D के बीच में B बैठना था, तो ना तो F की पोजीशन पता है ना तो B की पोजीशन पता है, कहीं भी हम रख सकते हैं। अब देखो इस सिटिंग में A के तुरंत दाएं कौन आ गया मेरे दोस्तों, A के तुरंत दाएं कौन आ गया, E आ गया है, और ये बना क्वेश्चन। देखो तो ऊपर वाला हमारा जंक्शन गलत, नीचे वाला हमारा जंक्शन सही, ऊपर वाला जंक्शन हमारा गलत, नीचे वाला जंक्शन हमारा सही हो गया। ये था हमारा एजम्पशन। और एक बात बताऊं, आसान है, बस थोड़ा सा कहते हैं ना, दो चार दस क्वेश्चन लगाने की जरूरत है और अपने आप आपके अंदर स्पीड आएगी, कॉन्फिडेंस आएगा। हाँ चलो अगला क्वेश्चन ट्राई करेंगे, तब समझ में और आएगा और आएगा। अभी हम जब, जब बहुत सारे क्वेश्चन लगा लेंगे ना, तब और अच्छे से क्लियर होता चलेगा हमारे पास। ठीक है, अगला क्वेश्चन एक और देखते हैं, उससे और रिपीट करेंगे और कॉन्सेप्ट क्लियर होता चलेगा। लेकिन आप पढ़ के साथ में बनाते जरूर चलो, आप पढ़ के साथ में बनाते जरूर चलो और सेशन को शेयर करते जाओ और लाइक करते जाओ, क्योंकि ये वो टॉपिक है, ये वो टॉपिक है जो आज के पेपर में भी आपको परेशान करके आया है। जी देखो P Q R S T, एक दो तीन चार पांच, पांच लोग हैं बेटा, पांच लोग हैं, आ, एक लाइन में बैठे हैं, ठीक है, पांच लोग हैं। देखो तो एक दो तीन चार और पांच, ये दायां और ये बायां। अच्छा, लाइन के लिए दो बातें आप नोट कर सकते हो। पहली बात ये कि सबसे पहले आप किनारे वाले से शुरुआत करेंगे, किनारे वाले व्यक्ति से शुरुआत करेंगे, किनारे वाले व्यक्ति से व्यक्ति से शुरुआत करेंगे, व्यक्ति से शुरुआत करेंगे ऐसे। अब देखो यहां पर ध्यान से, हम्म क्वेश्चन पढ़ो। टी एक अंतिम छोर पर है, टी किसी किनारे पर है ना। अब ध्यान से देखो यहां पर, तो देखो बेटा आप क्या करोगे, एक बार टी को इधर रख दो, एक छोर ये बन गया, और एक बार टी को इधर रख दो। ऐसा क्यों किया हमने, उसका कारण है कि एक बार हम राइट हैंड पे बैठा रहे हैं और एक बार हम लेफ्ट हैंड पे बिठा रहे हैं, एक बार हम राइट हैंड पे बिठा रहे हैं और एक बार हम लेफ्ट हैंड पे बिठा रहे हैं, दोनों एंड्स पे हमें बिठाना है इसलिए हम बिठा रहे हैं। आगे देखो, पी टी का पड़ोसी है, पी किसका पड़ोसी, टी का, तो इसका मतलब पी यहां आएगा और इस वाले में पी यहां आएगा। कोई समस्या यहां तक पहले ये बताओ जी। जी बेटा बताइए कोई। देखो सभी लोग मैं बता दूं, जिनको जिनको मेरे से पढ़ना है रीजनिंग, वो mts का Mahapack ज्वाइन कर लें या SSC का Mahapack. mts का Mahapack ज्वाइन कर लें, वाई चार सौ इकसठ कोड लगा के, और आज ही ज्वाइन करोगे तो डबल वैलिडिटी मिल जाएगी। या ऐसे ही आप SSC का Mahapack भी ज्वाइन कर सकते हैं, SSC का Mahapack भी ज्वाइन कर सकते हैं, वाई चार सौ इकसठ कोड लगा के, आज इस पर भी डबल वैलिडिटी मिल जाएगी। ठीक है, इधर आ जाओ। तो देखो पी टी का पड़ोसी हो गया और क्यू के बाएं तीसरे स्थान पर है, और बोले तो कौन, पहला व्यक्ति यानी पी। पी जो है वो क्यू के लेफ्ट में तीसरा है, क्यू के बाएं तीसरा। इधर देखो एक दो तीन, एक दो तीन, क्यू यहां आएगा यहां आएगा। अब इधर देखो क्यू के बाएं बोला है ना, तो क्यू का देखो लेफ्ट हैंड आपको दिख रहा है, क्यू के लेफ्ट में एक दो तीसरे स्थान पे कौन आ रहा है, पी आ रहा है। लेकिन यहां देखो तो क्यू के राइट में दिख रहा है, एक दो तीन, यहां देखो क्यू के राइट में दिख रहा है, तो ये वाली बात आपकी गलत है, क्योंकि क्वेश्चन ने ये बोला है क्यू के बाएं तीसरे स्थान पे बैठा है, क्यू के बाएं तीसरे स्थान पे बैठा है पी। ये पी कैसे पता किया वो समझो, नोट करके लिखना जो मैं यहां बोल रहा हूं, जो मैं यहां बोलने जा रहा हूं उसको नोट करके लिख लेना, नोट करके लिख लो, नोट करके लिखो जो बोलने जा रहा हूं, लिखो कि जैसे ये ए बी और सी ये तीन व्यक्ति हैं क्वेश्चन में आए, अगर यहां पर और और लेकिन है, और और लेकिन है, यानी एंड एंड बट है, तो आ ये बात करेगा पहले वाले अक्षर की, एंड एंड बट है तो वो बात करेगा पहले वाले अक्षर की। यहीं पर अगर मैं बात करने की कोशिश करूं ए बी और सी ये तीन लोग हैं, ए बी और सी, ए बी और सी ये तीन लोग हैं, ए बी और सी ये तीन लोग हैं, और यहीं पर आ जाए जो और जिसके, जो और जिसके, तो वो बात करेगा दूसरे व्यक्ति की। इस बात को नोट कर लो क्योंकि ये सिटिंग में हर क्वेश्चन में आपको मिलेगा और यहीं से सही और गलत होगा। समझ में आ रही बात? हाँ देखो अब यहां पर ध्यान से देखो, तो ये वाली बात गलत हो गई, क्यों? क्योंकि दाएं बोल दिया जबकि क्यों के बाएं होना था। अब बोला है टी के दाएं से चौथे स्थान पे कौन है? अब हमारे पास दो अक्षर बच गए हैं, कौन कौन से बचे हैं देखो, एक बच गया है मेरे ख्याल से आर और एक बच गया एस। तो जब हमें आर और एस का नहीं पता तो हमें ऐसे लिखना पड़ेगा कि यहां आर भी आ सकता है और यहां एस भी आ सकता है, और ये बना आपका फाइनल सिटिंग। पहले मुझे आप सब लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताएंगे कि क्या ये सिटिंग आप सबने बना ली है। जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट चाहिए। सभी साथियों को राधे राधे, राम राम और सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं अच्छे होंगे। बस एक बार कमेंट करके बता दो ये बन गया जी। अब देखो आप में से कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने आर और एस का स्थान कंफर्म कर दिया है, तो बेटा ये गलत है। आर का स्थान कंफर्म नहीं हो सकता, ना एस का स्थान कंफर्म हो सकता है। उसका कारण है आर और एस के बारे में पूरे प्रश्न में कोई बात नहीं कही गई है। वाह वाह क्या बात है, मैक्सिमम लोगों ने बना लिया, बधाई हो, बधाई हो आप सभी लोगों को। अब आगे क्वेश्चन, आगे के पड़ाव को आप और अच्छे से पार करोगे। अब पूछा है टी के दाएं चौथे स्थान पे कौन है? टी के दाएं, टी का राइट ये है, देखो ना, जो आपका दाएं वो इसका राइट। तो एक दो तीन और चौथे स्थान पे कौन आ रहा है मेरे दोस्तों? क्यू आ रहा है। बिल्कुल परफेक्ट जवाब आया है। हाँ बन गया, बना लिया, बना लिया, यस यस, बहुत सही। सभी लोग एक बार शेयर कर दो बेटा, अब इसी बात पे, इसी बात पे शेयर कर देंगे। चलो जल्दी से इसको निकालिए, आप बहुत आराम से बना सकते हो, बहुत आसानी से बना सकते हो, आप ट्राई करोगे सब बनेगा। जी बेटा, बेटा mts के बैच के लिए mts का महापैक आप ज्वाइन कर सकते हो और कोड यूज कर लीजिएगा वाई चार सौ इकसठ, वाई चार सौ इकसठ, ठीक है। चलिए चलिए क्वेश्चन इसको ट्राई करेंगे, आप सभी लोग ट्राई करिए। हाँ जी इसको ट्राई करिए आप सभी साथी। और सुन लो, आज आप लोग का ये पूरा चैप्टर, पूरा सिलेबस mts का आप लोग का जो है वो यूट्यूब के ऊपर आज खत्म हो जाएगा और कल से अब हम लोग शुरू करेंगे ताबड़तोड़ मॉक टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट। कल से अब हम लोग ताबड़तोड़ स्टार्ट करेंगे प्रैक्टिस टेस्ट, ठीक है ना। कल से तैयार रहिएगा। चलिए ध्यान से देखिए, एफ आंसर आना शुरू हो चुका है। एफ यानी ऑप्शन नंबर क्या दे रहे हैं आप लोग? ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं। चलिए देखते हैं। बोला है छह मित्र हैं, A B C D E F, एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं। चलो देखो बेटा, तो एक दो तीन चार पांच छह, एक राइट और ये रहा लेफ्ट, ठीक है। अब ध्यान से देखो, बोला है सी ए और ई के बीच में बैठा है, सी जो है वो ए या ई के बीच में बैठा है, अभी हमें नहीं पता तो हमने ए या ई को ऐसे लिख लिया। आगे देखो बीच में बैठा है, डी किसी छोर पर नहीं बैठा, इसका मतलब देखो डी को ना तो आप इस किनारे बैठा सकते हो और डी को ना तो इस किनारे बैठा सकते हो, यानी किसी किनारे नहीं बैठा सकते। बी ई के निकटतम दाईं ओर बैठा है। अब यहां से देखो शुरुआत हो जाएगी, देखो बी ई के निकटतम दाएं बैठा। अब इधर देखो यहां से, यहां से एक अच्छी शुरुआत मिली, बी ई के, ये बोला है ना बी जो है वो ई के निकटतम दाएं, यानी ऐसे आएगा, ऐसे आएगा ना। अच्छा एक बात बताओ, अगर हमने ई को ये लिया तो ई के बाद यहां सी आ जाएगा और ए यहां आएगा, तो क्या अब हम इसे ई ले पाएंगे? आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, क्या हम इस जगह ई रख सकते हैं? नहीं रख पाएंगे, क्योंकि ई के दाएं हमें किसको बैठाना है, बी को। इसका मतलब यहां ए होगा और यहां ई होगा, तब ए आएगा आपका। क्लियर है? तो यहां पर आएगा ए, और अब लाइन होगी ए और ई के बीच में, ए और ई के बीच में कौन बैठा है, सी ऐसे बैठेगा, और उसके बाद ई के तत्काल दाएं कौन आ जाएगा, बी आ जाएगा। देखो ये ऐसे चार लोग बन जाएंगे, क्लियर है ना, ये चार लोग ऐसे बन जाएंगे। आगे देखने की कोशिश करते हैं, बी के निकटतम दाईं ओर बैठा है, एफ दाएं छोर पर नहीं बैठा है। जब एफ राइट एंड पर नहीं बैठा तो उसे लेफ्ट एंड पर बैठा दो, एफ जब राइट एंड पर नहीं बैठा तो उसे लेफ्ट एंड पर बैठा दो। जैसे लेफ्ट हैंड पर उसे बैठाया, हाँ <clears throat> अब उसके बाद देखो ये लाइनें जो है, हाँ अब यहां पर देखो डी आ नहीं सकता, अब हमारे पास ये एक दो तीन चार अक्षर एक साथ आएंगे। अगर मान लो मैंने ए सी ई बी ऐसे रख दिया तो लेकिन यहां डी तो आ नहीं सकता, इसका मतलब इसको पूरा काटो, इसको पूरा ऐसे ना रख के हम कैसे रख सकते हैं, फिर यहां पर डी रखें और ये देखो ए सी ई और बी। अब बताओ पूरा का पूरा क्वेश्चन हो गया। डी ई के बाईं और तीसरे स्थान पर है, ई के बाईं और तीसरे स्थान पर देखो तो ई का बायां ये है, एक दो तीसरे स्थान पर डी आ गया। और उसके बाद क्या बोला है, निम्नलिखित में से डी के बाईं ओर कौन बैठा है, डी के लेफ्ट में कौन बैठा है, तो डी के लेफ्ट में एफ बैठा है। और बिल्कुल सही उत्तर दिया आप सबने मिलके, डन। क्या बात है सबने बिल्कुल। और आप सब लोग ना कमेंट में ये सिटिंग बताया करो मेरे को, F D A C E B ये ऐसे कमेंट किया करो, तब पता चलता है कि आपने बनाया, एक्चुअली में नकल नहीं मारा है। हम्म एफ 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 अभी क्लियर हो गया सभी को? पहले एक बार जल्दी से हाथ उठा दीजिए सभी लोग, यहां पर दिल फेंक दीजिए, सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर करके अपने और फ्रेंड्स को यहां जोड़ लो, क्योंकि भाई साहब आपको पता है ये बेहतरीन, हाँ बेहतरीन क्लास है आपके लिए टॉपिक की। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अब हम चलते हैं सर्किल पे बैठने। किस पे? गोला। अब हम गोला घुमाने चलते हैं, ठीक है ना जी। अब गोले पे बैठेंगे, बहुत आसान क्वेश्चंस होते हैं, बहुत आसान। इंग्लिश वाले इंग्लिश में पढ़ लेंगे, यहाँ पर इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश में लगा दिया है और हिंदी वालों के लिए क्वेश्चन सामने है। अब यहाँ पर गौर से देखो और बताओ, एक एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ लोग हैं आपके, आठ लोग हैं, तो दो चार छह और आठ लोग हैं आपके यहाँ पर, ठीक है। Centre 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 और सेंटर। अब ये आठ लोग हैं, सब लोग केंद्र में देख रहे हैं, तो जिसका ये दायां होगा और ये बायां होगा, बोलो हाँ यही होगा ना, अभी बताया। हर हर लाइन पे राइट और लेफ्ट यही होगा, राइट और लेफ्ट यही होगा। जो आपका राइट हैंड है वही इस पूरे क्वेश्चन का राइट हैंड होगा, जो आपका लेफ्ट हैंड है यही पूरे क्वेश्चन का लेफ्ट हैंड होगा। अब चलो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। और सर्किल इतना आसान होता है कि पहली लाइन पढ़ो और शुरू कर दो, जय माता दी होके बनेगा। बेटा फोटो में चश्मा नहीं चलता है, फोटो में चश्मा लगाना होना ही चाहिए, उन्होंने मना किया था, नहीं होना चाहिए चश्मा आपका, ठीक है। चलो देखो यहां पर, जल्दी से देखो और बताओ, ट्राई करिए आप लोग, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूं सारा। बेटा mts के बैच के लिए आप adda247.com पे चले जाइए। कहां पर जाएंगे बेटा, या तो आप अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। उसमें चले जाइएगा SSC में, SSC के बाद वहां स्टोर आएगा, स्टोर पर जाएंगे आपको दिख जाएगा SSC MTS, SSC MTS, वहां पर जाके mts Mahapack, mts Mahapack कित वाई चार सौ इकसठ कोड लगाइएगा मेरा, तो आप और कॉइन्स ऐड कर लेना, तो आठ सौ अस्सी रुपये में आपको ये बैच मिल जाएगा। अभी तुरंत जाओ बेटा, ज्वाइन करके आ जाओ और बता दो फिर। चलिए देखिए यहां पर टी आ रहा है, हाँ खुश रहिए सभी लोग। अब इधर आ जाओ, देखो कैसे शुरू करना है। डी टी के बाएं तीसरा, इधर आ जाओ, डी जो है वो टी के बाएं, तो इधर देखो टी ये रहा, टी के बाएं, तो टी का बाएं ये ना, एक दो और तीसरे स्थान पे कौन आएगा, डी आएगा। डी टी के बाएं तीसरा है, बन गया यहां तक। आगे देखो जो, अब ये जो किसकी बात करेगा बेटा, दूसरा व्यक्ति ये रहा, अगर यहां और होता तो बात करता डी की, लेकिन यहां जो है तो वो बात करेगा टी की। टी पी के दाएं पांचवा है, पी के दाएं पांचवें नंबर पे आएगा आपका टी। तो देखो ये रहा टी, पी के दाएं पांचवें नंबर पे। तो देखो एक दो तीन चार पांच ऐसे गिन लो। अगर हमने यहां पर रखा पी को और पी का दायां देखो ये बना, पी के दाएं एक दो तीन चार पांचवें नंबर पे टी आएगा, लेकिन पी के बाएं नहीं आएगा। यहां तक की बात समझ में आई? चलो आगे देखते हैं। यहां पर बोला है ए बी के दाएं तीसरा है, ए जो है वो बी के दाएं तीसरा है। अभी हम बना सकते हैं नहीं, तो ए जो है वो बी के दाएं, बी के दाएं तीसरे स्थान पर ऐसे लिख लो। बी के थर्ड राइट में कौन आएगा? ए आएगा। ये शॉर्ट बहुत काम आता है हमारे पास आगे चल के। चलो आगे बोला है ये रहा, ठीक है, ए बी के दाएं तीसरा है। जो जो बोले तो कौन हो जाएगा मेरे दोस्तों? बी। बी डी के दाएं दूसरा है, बी जो है वो डी के दाएं दूसरा है, डी के दाएं, डी के दाएं, डी के राइट में दूसरा है। तो देखो डी ये रहा, डी का राइट ये है एक और दो, दूसरे स्थान पे कौन आ जाएगा मेरे दोस्तों? बी आ जाएगा। बी के थर्ड राइट में कौन आएगा? ए आएगा। तो देखो बी का राइट हैंड ये है, एक दो और तीसरा कौन आ जाएगा? बी के थर्ड राइट में ए आ जाएगा। बी के थर्ड राइट में कौन आ जाएगा मेरे दोस्तों? ए आ जाएगा। यहां तक की बात हो गई, ये भी समझ आ गया, यहां तक बन गया। अब चलो जो बचा हुआ है उसको बनाने की कोशिश करते हैं। आगे देखो, क्यू एम के बाएं दूसरा है, क्यू जो है वो एम के लेफ्ट में, एम के लेफ्ट में दूसरे स्थान पे क्यू आना है। अब अगर आप गौर से देखो यहां पर आपके पास एक जगह ये बची हुई है, एक जगह ये बची हुई, एक जगह ये बची हुई, तीन जगह बची हुई है। लेकिन देखो एक दो, दो वाली जगह ये है, इसमें दो नहीं बन सकता। देखो एक दो तीन बनेगा, यहां से भी देखो तो एक दो तीन बनेगा। इसका मतलब इस लाइन को पढ़ लो, क्यू एम के लेफ्ट में दूसरा है, एम के लेफ्ट में। तो देखो अगर हम एम को यहां रखते हैं तो देखो एम का लेफ्ट आपको दिखाई दे रहा है, एम का बायां एक दो, दूसरे स्थान पे कौन आ गया? क्यू। और कौन सा अक्षर बच गया है वही आपका आंसर हो जाएगा, ये रहा आर, ये बन गया यहां तक। देख लो, देख लो इसको एक बार जल्दी से सभी लोग लाइक कर दो सेशन को, सभी दोस्त एक बार लाइक का बटन जरूर प्रेस करेंगे सेशन में। हाँ जी बेटा, अब आज का पेपर जिन बच्चों ने दिया उन्हें सबको पता है, इसीलिए कह रहा हूं sitting arrangement बहुत जरूरी है, आप सब लोग को करना पड़ेगा यहां पर। चलो बोला है डी के दाएं, डी के दाएं दूसरा कौन है? तो डी के दाएं दूसरा कौन आ रहा है बेटा दोस्तों? डी के दाएं दूसरे स्थान पे आ रहा है बी। डी के दाएं दूसरे स्थान पे कौन आ रहा है? बी आ रहा है। बताइए क्लियर हो गया सभी को? देख लो यहां पर जल्दी से सभी लोग देख लीजिए और फिर बताइए क्या आंसर आएगा। हाँ चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अब अगला क्वेश्चन आप ट्राई करेंगे। देखो बेटा क्वेश्चन आगे है, देखो दोनों भाषाओं में क्वेश्चन यहां है और इसका क्वेश्चन आगे है। जल्दी से सभी लोग एक बार लाइक कर दीजिए, सभी लोग जल्दी से एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, जल्दी से। <clears throat> और इस क्वेश्चन का आंसर निकाल के बताएंगे क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर निकाल के बताएंगे क्या बनेगा, जल्दी जल्दी सभी दोस्त निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा। बताइए जल्दी जल्दी सबका आंसर आ जाए। क्वेश्चन पढ़िए। बोला है छह व्यक्ति हैं के एल एम एन ओ तथा पी, मेज के इर्द गिर्द बैठे हैं। अब जैसे गोल मेज है, एक गोल मेज के चारों तरफ बैठ जाओ आप लोग, बैठ गए आप लोग, चलो गोल मेज के इर्द गिर्द बैठ गए। कितने लोग हैं? दो, चार और छह लोग बैठ गए, दो, चार और छह लोग बैठ गए ऐसे। जी बेटा अब ध्यान से देखिएगा यहां पर। अब देखो जब आपको यहां ये नहीं बोला है कि ये केंद्र में देखेंगे यानी अंदर देखेंगे गोले में या बाहर तरफ, तो मेज पर बैठे हैं गोल में एक तरफ, तो पार्टी शार्टी करने के लिए कुछ खाने पीने चाय व समोसा के लिए बैठे हैं, तो बैठ गए हैं यहाँ पर। अब सब अंदर देख रहे हैं तो ऐसे एरो बना लो, सबने अंदर बैठा है, बैठ गए। और आपके पेपर में क्वेश्चन आएगा, इस बात के लिए निश्चिंत रहो और तैयारी कर लो। इन सारे क्वेश्चंस को लगा लिया, बना लिया, तो इस बात की मैं गारंटी दे सकता हूं कि आप sitting arrangement का एक क्वेश्चन पेपर में छोड़ के नहीं आओगे। चलो देखो यहां पर के तथा एल एक दूसरे के विपरीत हैं। शुरुआत करें तो देखो के तथा एल एक दूसरे के विपरीत हो गए, तो के अगर यहां है तो एल उसके अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है। यहां तक बन गया। के के बाईं ओर एम है, के के बाईं ओर एम है, तो देखो के ये रहा, के का दायां ये बना और के का बायां ये हुआ, तो के के बाईं ओर कौन आ जाएगा मेरे दोस्तों, एम आ जाएगा। के के बाईं ओर कौन आ जाएगा, एम आ जाएगा। देखो यहां पर प्रांजल ने बना लिया है, उसने आंसर बताया L P N, L P N K M O, ये बता रही है प्रांजल क्लॉकवाइज शायद, अभी चेक करेंगे इसको तब पता चल जाएगा, ठीक है। बाकी भी तो बनाओ, सबका बनेगा, ये बात की श्योरिटी है। देखो तो आ, के और एल विपरीत हो गए, एम जो है वो के के बाएं बैठा हुआ है। देखो यहां तक ये दोनों लाइन हो गई। ओ तथा एन एक दूसरे के विपरीत है, ओ और एन एक दूसरे के विपरीत है। अच्छा मुझे एक बात बताओ, क्या ओ यहां आ सकता है? मुझे बस इतना बताओ। नहीं आ सकता ना, क्योंकि यहां ऑलरेडी एम बैठा हुआ है। तो इसका मतलब ओ या एन या तो यहां आएगा ओ या एन या तो यहां आएगा, यानी इनमें से ही कहीं पर आएगा और बाकी जगह नहीं हो सकता। बेटा लेफ्ट और राइट में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, जैसा आपका दायां है दायां, आपका बायां है आपका बायां। या दूसरे शब्दों में बोलूं, जिससे बहुत तेज लगता है वो वाला हाथ दायां होता है और जिससे थोड़ा धीरे लगता है वो वाला हाथ बायां होता है। तो कंटाप मार के देख लो अपने हाथ से भी, जिस तरफ से तेज पड़ेगा वही वाले तरफ राइट होगा और लेफ्ट हो जाएगा ऐसे। हम्म, अब यहां देखो एक अक्षर बचा हुआ है, देखो के हो गया, एल हो गया, एम एन ओ हो गया, अब बच गया पी, तो पी को चुपचाप पहले यहां रख दो क्योंकि अभी हमें यह नहीं पता ओ और एन कहां आएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। एन के दाईं ओर पी है, एन के दाईं ओर कौन है, पी। अब एक बात बताओ, पी तो ये फिक्स है, तो एन यहां आएगा ना, तभी तो एन के दाईं ओर पी आएगा। इसका मतलब है कि आपके आंसर के अकॉर्डिंग यहां पर एन होगा, यहां पर एन होगा और यहां पर ओ होगा। एन के दाईं ओर पी बैठेगा। ये देखो पूरी सेटिंग बन गई। और क्लॉकवाइज अगर हम चेक करने की कोशिश करें, मान लो यहां से ही, तो क्लॉक यानी घड़ी दिशा में ऐसे, तो के, उसके बाद एम, उसके बाद ओ, उसके बाद एल, उसके बाद पी, उसके बाद एन। तो ये रहा K M O L, K M O L P N, बिल्कुल सही बनाया है बेटा। आ, ये प्रांजल का आंसर बिल्कुल परफेक्ट था, प्रांजल ने बिल्कुल सही आंसर बनाया है। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, एल के बाईं ओर कौन है, एल के बाईं ओर कौन है, बताइए आंसर में सभी लोग। एल के बाईं ओर कौन है, निकालिए सभी दोस्त, एल के बाईं ओर कौन है, जल्दी से निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा जल्दी से। एल के बाईं ओर कौन है? हम्म, बिल्कुल परफेक्ट। देखो ये इसका दायां है, ये इसका बायां, तो एल के बाईं ओर कौन आ रहा है मेरे दोस्तों, पी आ रहा है। एल के बाईं ओर कौन आ रहा है मेरे दोस्तों, पी आ रहा है, पी आ रहा है। क्लियर है? चलिए अब अगले क्वेश्चन को बनाएंगे आप लोग। बहुत अच्छा, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, सीरियसली बताऊं इससे आसान क्वेश्चन कुछ नहीं हो सकता। sitting arrangement बहुत इजी होता है, बस हमारे दिल में एक डर बना हुआ है, क्वेश्चन थोड़े बड़े लगते हैं तो हम छोड़ देते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन सीरियसली बहुत आसान होते हैं। बस आप लोग एक बार हिम्मत तो जुटाओ करने की, सब लोग बना लोगे, लेकिन उस हिम्मत के साथ आप लोग को लाइक और शेयर भी करना पड़ेगा। तो सभी दोस्तों से एक बार अनुरोध रहेगा कि आप सभी दोस्त एक बार लाइक और लाइव को बराबर कर दें और शेयर करें, इसमें और सारे लोगों को जोड़ें, क्योंकि ये चैप्टर आप सब लोग के लिए जरूरी है। और एक बात बता दूं, अब mts का आज इस चैप्टर के साथ आपके सिलेबस यूट्यूब पे खत्म हो जाएगा और फिर अब हम कल से आप लोग के रेगुलर बेसिस पर प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे पूरे के पूरे mts के 25-25 क्वेश्चन की। ठीक है, चलो यहां पर देखो तो एक दो तीन चार पांच छह, छह लोग हो गए। केंद्र की ओर मुख करके एक वृत्त पर बैठे हैं, सब केंद्र में देख रहे हैं। ये देखो एफ ए के दाएं, सॉरी एफ ए के दूसरी बाईं ओर है। एफ जो है वो ए के लेफ्ट में दूसरा है। हम्म लो देखो कितने जल्दी जल्दी बनाते जाना काफी लोग तो। हाँ ए ई एफ साक्षी ने बनाया, A E F C B D, A E F C B D, okay. Pranjaliya ने भी बना लिया। और लोग बताइए, और लोग भी तो बना सकते हो, आप भी तो ट्राई करो बेटा। हाँ दीपिका ने बताया ए बी, और बताइए लोग। हाँ ऐसे काम नहीं चलेगा, सब लोग को पढ़ना पड़ेगा। हाँ रेनू पढ़ाई करो, आंसर दो। हाँ सी आंसर बता रहे हैं, ओके सी आंसर आ रहा है, सी ई। आप सब लोग ट्राई कर लो, फिर मैं तो एक्सप्लेन करूंगा ही, और मैं करूंगा तो सबको समझ आएगा ही आएगा। चलो अब देखते हैं एक बार ना, फिर से ध्यान समझते हैं। एफ ए के दूसरे दाएं बाईं ओर है, बोला है ना, F is on the second to the left of A. A के बाएं दूसरे स्थान पे कौन है? एफ। तो देखो ए को हमने यहां रखा, शुरुआत मैं यहीं से करता हूं और आप लोग को भी सजेस्ट करूंगा कि शुरुआत यहीं से करो, एक जैसी प्रैक्टिस होगी तो आपका फायदा होगा, आपसे कभी गलती नहीं होगी दाएं या बाएं वाली। तो ए के बाएं एक दो, दूसरे स्थान पे कौन आ गया? एफ। हमेशा उसके अगले वाले से गिना जाता है, ठीक है। तो एफ ए के बाएं दूसरे स्थान पर है, ठीक है। बी ए के दूसरे दाईं ओर है, बी जो है वो ए के दाएं दूसरे स्थान पर है। तो ए का ये दायां ये बायां, तो बाएं दूसरे स्थान पे एफ आ गया, दाएं एक दो दूसरे स्थान पे बी आ गया, दूसरे स्थान पर बी आ गया। आगे देखो ए डी का बाएं पड़ोसी है, ए जो है वो डी का बाएं पड़ोसी है, ए डी का लेफ्ट में बैठा हुआ है, ए जो है वो डी के लेफ्ट में बैठा हुआ। तो देखो डी यहां आएगा तो डी का ये दायां हुआ और ये बायां हुआ, तो डी का बायां पड़ोसी कौन आ गया? ए आ गया ना। देखो मेरे दोस्तों बन गया। अब आगे देखो क्या पूछा है आपसे, सी एफ और बी के बीच बैठा है, सी एफ और बी के बीच में बैठा हुआ है, तो एफ और बी के बीच में कौन आ जाएगा मेरे दोस्तों? सी आ जाएगा। ये देखो एफ और बी के बीच में कौन आ जाएगा? सी आ जाएगा। अब बच कौन सा अक्षर गया है? ई, ये लो आंसर। ये पूरी की पूरी सिटिंग बना दी हम लोगों ने। कितना समय लगा बताओ? कुछ समय नहीं लगा, और हम लोगों ने देखो छह सात क्वेश्चन कर डाले हैं अब तक। ये वो तरीका है बेटा। रंजन कुमार, राजन कुमार जो भी नाम है बेटा, आसान ट्रिक क्या हो सकती है मुझे ये बताओ। इनको छोड़ने के अलावा कोई ट्रिक नहीं आती है लोगों को। मैं इसको पढ़ के करना ही पड़ेगा। तुम ये सोचो कि हम बिना पढ़े बना दे कोई तर, इसके लिए अगर sitting arrangement के लिए कोई ट्रिक बता दे तो मुझे बताना फिर आके। तुम घर में अपनी मेज पर, अपने बेड पर ही क्यों बैठे, उसकी कोई कोई लॉजिक है?
मुझे इसके पीछे कोई लॉजिक बता दो, या तुम बेड में अप-, अपनी कुर्सी मेज पर ही क्यों बैठे हो, कोई लॉजिक है? sitting arrangement का लॉजिक नहीं हो सकता बेटा कोई, और न कोई ऐसी ट्रिक हो सकती है जिसे कर सको। रोज प्रैक्टिस करोगे, रोज एक एक दो दो क्वेश्चन लगाओगे, इस बात की श्योरिटी कि आप पेपर में बना के आओगे अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। क्लॉकवाइज चेक करेंगे वही बनेगा। देखो अगर आपने इसका उल्टा बनाया होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, ए यहां रखा है तो भी, लेकिन मैं कहता हूं प्रैक्टिस ऐसे ही करो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब क्लॉकवाइज बनाओ, यहां से देखो चला के ऐसे, तो ए, उसके बाद ई, उसके बाद एफ, उसके बाद सी, उसके बाद बी और उसके बाद डी। ये लो A E F C B D, A E F C B D, ये रहा, ये रहा, देख लो बेटा, कोई इसकी ट्रिक नहीं होती है। अगर आपको कोई भी बता रहा है ना तो मैं आपको क्या बोलूं, वो आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि इसकी कोई ट्रिक बन ही नहीं सकती। अच्छा मुझे खुद बता दो, ये जैसे ये छह लोग को बैठाना था, क्या ट्रिक बना सकते हो आप? खुद सोच के देखो, क्या इसकी कोई ट्रिक बनाई जा सकती है कि इन छह लोग को बैठाना है, ये लाइनें पढ़नी ही पड़ेंगी, इन्हें पढ़कर ही बनाना पड़ेगा, तो इसकी ट्रिक कैसे बन गई बताना मुझे। कभी नहीं बन सकता यार, कोई ट्रिक नहीं बन सकती ऐसे क्वेश्चंस की। sitting arrangement की कभी कोई ट्रिक नहीं होती, अदरवाइज बैंक वाले परेशान नहीं होते। बैंक में पूरा का पूरा पेपर इसी से आता है। जैसे अभी पल, कल परसों E S I C M T S का एग्जाम था ना, उसमें आए थे क्वेश्चन। आज पेपर था एनटीपीसी सीबीटी 2 का, उसमें आए थे क्वेश्चन आपके। कोई ट्रिक नहीं होती है, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि ए को यहीं रखना है, लेकिन मैं बोल रहा हूं कि एक जैसी शुरुआत करोगे तो अच्छा रहेगा, आपकी प्रैक्टिस परफेक्ट होगी। वैसे एक को यहां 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 कहीं भी रख सकते हो, आप फ्री हो इन छह लोगों को बैठाने के लिए, लेकिन बनेंगे इसी ऐसे ही ऑर्डर में, ए से जब चेक करोगे तो। क्लियर हो गया? चलो अगले क्वेश्चन पे चलने की कोशिश कर। क्वेश्चन क्या है आपसे पूछा, who is the neighbour of F. F के पड़ोसी कौन है बेटा? एफ के पड़ोसी कौन है मुझे ये बताना। एफ के पड़ोसी कौन है? एफ के पड़ोसी कौन है ये बताना। तो एफ के पड़ोसी देखो बेटा, एक तो सी आ रहा और एक ई आ रहा है, तो इसका मतलब ए ऑप्शन गलत है, इसका आंसर सी वाला सही हो जाएगा। हाँ लेकिन मैं बता तो रहा हूं कि आप ना क्यों क्यों ऐसा होता है कि हम पेपर में कम क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, क्योंकि हम इस चैप्टर से भागते हैं और ये चैप्टर हमें इसीलिए कोई नहीं पढ़ाना चाहता। और अभी तो ये छोटे क्वेश्चन है, इसके जब 8 9 10 20 लोग के पहुंचोगे तब तो रोना आने लगेगा आपको। और अगर आपको कोई भी कह रहा है ना भाई साहब किसकी शॉर्ट ट्रिक होती है, मुझसे एक बार जरूर मिलवा देना उसे, मैं भी सीखना चाहूंगा फिर तो। हाँ इतने साल से देख रहे हैं। हाँ जी तो देखो बेटा एक बात बताएं, किसी भी चीज के टाइम को कम करने का तरीका प्रैक्टिस होती है, उसके अलावा कुछ नहीं होता। हाँ, ESIC में भर भर के आए थे ना, देखो जो जो दे के आए हैं वो बताना है। हाँ बिल्कुल, जो करके आया ना मैं उससे बताता रहा हूं, पेपर ऐसा ही आया था। आज एनटीपीसी में भी आया है, छह क्वेश्चन, छह क्वेश्चन आया एनटीपीसी के पेपर में। और अब अगर अभी भी नहीं सीखना चाहते हो तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता, मेरे से तो मत कहना। देखो ये भी पांच क्वेश्चन आए थे, देख लो बता रहे हैं, पजल के भी दो तीन क्वेश्चन थे। तो जब आप सीखोगे तभी तो मैं सिखाऊंगा ना, आप सीखना ही नहीं चाहते हो। आपकी संख्या आज देखो कितनी है, आज इतनी कम क्यों? क्योंकि मैं चैप्टर पढ़ा रहा हूं टफ वाला, मेरा कुछ नहीं जा रहा है, मेरा कुछ नहीं जाएगा, आपका सिलेक्शन नहीं होगा, बस वो दुख होगा मुझे कि मैंने इतनी मेहनत आपके लिए की थी लेकिन आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। लेकिन नहीं, आप लोग को नहीं सुनना है, कोई बात नहीं। तो आज से सिलेबस भी आज एंड है, कल से हम लोग प्रैक्टिस ही करेंगे आप लोग के लिए, क्योंकि आप सब लोग ज्यादातर लोग वही चाहते हैं, तो वही होगा, फिर आगे क्या कर सकते हैं। चलिए देखें यहाँ पर छह मित्र A B C D E F केंद्र की ओर मुख करके गोलाकार मेज पर बैठे, सर्किल पर बैठे। हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में क्वेश्चन है, किसी को कहीं कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। छह लोग हैं बेटा, सब सेंटर में देख रहे हैं, सेंटर में दिखा दो। चलो ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। एफ ए के ठीक बाएं बैठा, एफ जो है वो ए के ठीक बाएं, तो ए के ठीक लेफ्ट में देखो ये राइट और ये लेफ्ट, ए के ठीक लेफ्ट में कौन बैठा है? एफ बैठा है, बन गया। बी ई के सामने बैठा है। अब देखो मुझे एक बात यहां समझना, बहुत आसान सी लाइन है। देखो अब एफ के सामने तो कोई आ नहीं सकता, मतलब कोई अगला अक्षर आएगा, लेकिन बी ई के जैसे सामने बैठा है तो ना तो बी यहां आ सकता है ना ई यहां आ सकता है, और ना तो बी यहां आ सकता है ना ई यहां आ सकता है। तो जगह ही कौन सी बची? ये वाली। तो या तो यहां बी आएगा और या तो यहां ई आएगा, या तो यहां बी आएगा या तो यहां ई आएगा, मतलब ये कोई भी ऐसा हो सकता है इसमें से। आगे देखो यहां पर ए तथा डी एक दूसरे के सामने बैठे, ए तथा डी, ए और डी एक दूसरे क्या हो गए मेरे दोस्तों? सामने आ गए। तो कौन सा अक्षर बच गया है मेरे दोस्तों? तो बच गया है ए बी सी डी, तो ए हो गया, बी हो गया, सी बच गया है। ये लो, सिटिंग तो बन गई, सिटिंग में तो कुछ था ही नहीं, हम्म केवल हमें लगा इतना बड़ा देख के अरे कैसे करेंगे हम इस प्रश्न को। एफ के सामने कौन बैठा है? तो एफ के सामने कौन बैठा है? ये लो आंसर आ गया। और अगर हम क्लॉकवाइज चेक करें, देखो बेटा अभी बी और ई की सिटिंग कंफर्म नहीं हो पाई, क्यों? क्योंकि बी और ई के बारे में कि बी और ई एक दूसरे के विपरीत बैठेंगे, इसके अलावा कोई बात नहीं लिखी गई है, इसलिए इनमें से कुछ भी हो सकता है। हाँ बिल्कुल बेटा, मैं सच बता रहा हूं, अब जब आप मेरा ये चैप्टर कर लोगे ना, और जब मैं कल मतलब आपसे जब कल से प्रैक्टिस क्वेश्चंस में सिटिंग का क्वेश्चन लाऊंगा ना, तो आप भागोगे नहीं, आप उसके ऊपर डट कर सामना करोगे उस प्रश्न का और उसे बना के ही हार मानोगे, समझ गए? उसे बनाओगे और उसे हराओगे प्रश्न को। चलो अगले क्वेश्चन को ट्राई करेंगे आप लोग, अब बनाने का कोशिश करिए। तो एक क्वेश्चन और दिया, देखता हूं कितने लोग बना पाते हैं। बिल्कुल सब लोग बना सकते हो, इस बात की श्योरिटी होती है, लेकिन कोई कब बनाना नहीं सीख पाता जब वो भागता है। बेटा आपको पेपर में सामना करना पड़ेगा, यही सामना कर लोगे तो अच्छी बात है। मल्टीटास्किंग स्टाफ बेटा, mts का फुल फॉर्म मल्टीटास्किंग स्टाफ है आपका, ठीक है। हाँ बेटा आज सीबीटी टू के एग्जाम में आया है, ग्रुप डी में भी आएगा आपके। चलो देखो, एक दो तीन चार पांच छह, इसी क्रम में आवश्यक नहीं है। एक गोलाकार मेज के चारों ओर बैठे हैं, छह कुर्सियों पर बैठे हैं, यानी चलो वही मेज है, दो चार और छह, ये लो, ठीक है। चलो आगे, यह देखा गया कि ए डी और एफ के बीच में बैठा है। तो इधर देखो, हम चाहे तो इससे शुरुआत कर सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं, ए जो है डी या एफ के, ए जो है डी या एफ के बीच में बैठा, ऐसे। अब डी यहां भी हो सकता है, डी यहां भी हो सकता है, हमें नहीं पता, इसलिए स्लैश रख दिया करो हमेशा, ये सबसे अच्छा तरीका होता है। ए डी और एफ के बीच में बैठा है, सी डी के सामने है, सी जो है वो डी के सामने है। अब देखो यहां से अगर हम चाहें तो हम दो सिटिंग भी बना सकते थे, देखो कैसे, समझना ध्यान से। इधर देखो ये भी दिख रहा है ना, इधर देखो, अगर मान लो हमने ए यहां रखा और अगर मान लो हमने डी यहां रखा, एक बार हमने डी यहां रखा और एफ यहां रखा और इसमें उल्टा कर दिया, इसमें उल्टा कर दिया, इसमें एफ यहां रखा और डी यहां उल्टा कर दो, यहां एफ कर दो और यहां डी कर दो। उसके बाद अब देखो क्या बोला है, सी डी के सामने है, सी डी के सामने है, सी डी के सामने यहां हो गया, सी डी के सामने यहां हो गया। आगे देखो, डी तथा ई समीपवर्ती कुर्सियों पर नहीं है, बोला है ना D and E are not on adjacent chair, यानी अगल बगल में डी और ई नहीं आएंगे। तो देखो ई यहां आ नहीं सकता तो ई कहां आएगा, यहां। अब ई यहां आ नहीं सकता तो ई कहां आएगा, यहां। बच कौन सा गया है, बी, ये लो, और बी यहां लो, ये लो, बन गया। ये भी सिटिंग सही है अभी और ये भी सही है। अब देखते हैं कि हमारा आंसर किससे आता है, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, कौन सा युग्म समीपवर्ती कुर्सियों पर बैठा। समीपवर्ती मतलब दो नेबर वाले कौन से होंगे इसमें से, दो नेबर वाले देखो तो पहला ऑप्शन है ए और बी, क्या ए और बी अगल बगल बैठे हैं, नहीं बैठे हैं, पहला ऑप्शन काट दो। बी और एफ, बी और ई अगल बगल है, ये भी नहीं है, काट दो। सी और ई, क्या सी और ई अगल बगल है, यस, ये देखो यहां पर भी सी और ई अगल बगल है, यहां पर भी सी और ई अगल बगल है, तो ये लो आंसर आ गया। ये ए और सी अगल बगल है क्या? नहीं, देखो ए यहां है, सी यहां है, तो आपका आंसर कौन सा बन गया मेरे दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी बन गया। चलो अब पहले सब लोग एक बार ना, सब लोग एक बार दम लगा के सेशन को शेयर मारेंगे और सब लोग लाइक का बटन प्रेस करेंगे। ये सबको दिखाना है कि हम इस चैप्टर को भी धुआं धुआं करके आने वाले हैं, इस चैप्टर के किसी भी क्वेश्चन को छोड़कर नहीं आने वाले हैं। और ये तब हो सकता है जब आप यहां क्लास में धुआं धुआं करोगे, अपने साथियों को, अपने दोस्तों को यहां जोड़ोगे सेशन को लाइक करके। ये चीज सबको बतानी है, ये मैसेज सब तक जाना चाहिए कि हम केवल आसान चीजों के पीछे नहीं भागते, हम टफ चीजों के पीछे ही भागते हैं, <coughs> क्योंकि पेपर हमें निकालना है, आसान और टफ नहीं करना है कुछ हमें। समझ में आई बात यहां पर? चलो ये रहा आपका sitting arrangement का प्रश्न और ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। बनाया जाए, देखो अब ये देखो ऐसे तो फिर 10 से 12, ये देखो बड़े बड़े क्वेश्चन आएंगे। हाँ ट्राई करना चाहेंगे? बताइए बेटा। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, सारे के सारे। आप आज जाके mts का पेपर तो उठा के देखो, तब पता चलेगा कि mts में कैसा क्वेश्चन दिया है इसका। जी रेलवे में आज एनटीपीसी के पेपर में आया है ये क्वेश्चन। जी अब सभी साथियों को क्या करना है मेरे दोस्तों, सोच लीजिए, इस क्वेश्चन को करना है आप लोग को, ठीक है ना जी। इस क्वेश्चन को आप ट्राई करना है बड़े आराम से, ओके। ये क्वेश्चन आप लोग के लिए एच डब्ल्यू है, ये क्वेश्चन आप लोग को मैं एच डब्ल्यू दे रहा हूं। पूरा बेसिक सिखाया है, पूरे 8 से 9 क्वेश्चन लगवाए हैं आपको इसी क्लास के अंदर, एक क्लास के अंदर। तो अब आप लोगों से उम्मीद मैं पूरी तरीके से कर सकता हूं कि आप लोग पेपर में बनाओगे और कल से धुआं धुआं करेंगे। हम लोग हर सेट में एक क्वेश्चन लिया करेंगे। तो कल से क्या तैयार है आप सभी लोग बढ़िया तरीके से धुआं धुआं करने के लिए? कल से हम रोज पेपर करेंगे, रोज एक 25 क्वेश्चन 30 क्वेश्चन का सेट करेंगे, जिससे आप सब लोग का जो भी अपकमिंग एग्जाम है वो एग्जाम आप लोग यहां पर निकाल सको, ठीक है ना। तो सभी लोग को तैयारी करनी है ना, तो आप सभी लोग के लिए मैं बता दूं, आप सभी लोग को क्या करना है, <coughs> आप सभी लोगों को क्या करना है मेरे दोस्तों, तो आप सभी लोग को जाना है कहां पर, आप सभी लोग को जाना है अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर। तुरंत चले जाओ बेटा, तुरंत चले जाओ। अगर आप चाहते हो मेरे से इतने ही अच्छे तरीके से पढ़ना, तो आप सभी लोग अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन या वेबसाइट खोलेंगे और यहां पर ऑल कोर्सेज जाके SSC में जाएंगे। SSC में जाने के बाद आप mts पे जाएंगे। mts में जाने के बाद देखो बेटा डबल वैलिडिटी दिख रहा है। मैं बस एक ही चीज कहूंगा, mts का महापैक आज ही ज्वाइन कर लो। इसमें मेरी क्लास 2 टाइम चलती है, मैं आपको टाइम बता दूं, एक सुबह 11 बजे, एक शाम 7 बजे। आपकी इच्छा है, सुबह 11 बजे वाला भी नया बैच है, आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, रिसेंट क्लासेस चल रही है, ठीक है। तो व्यू ऑफर्स पे गए और यहां पर आपने कोड लगाया वाई चार सौ इकसठ, वाई चार सौ इकसठ, इसे लगाओ और इसे अप्लाई करके ज्वाइन कर लो, इसे लगाओ और इसे अप्लाई करके ज्वाइन कर लो। ये रहा, मात्र नौ सौ उन्नीस रुपए में आपको ये बैच मिल जाएगा, मात्र नौ सौ उन्नीस रुपए में, ठीक है। अगर आप mts के साथ साथ, अगर आप mts के साथ साथ और एग्जाम तैयारी करने चाहते हो तो mts SSC का महापैक इस पर आ जाओ। एंड देखो यहाँ डबल वेल्टी अभी चल रही है बेटा, फायदा उठा लो, इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। देखो SSC के महापैक पे जैसे आप पहुंचते हो आपको देखो ये सारे एग्जाम और अगले बारह प्लस बारह अगले दो सालों के लिए, अगले दो सालों के लिए चीजें होंगी यहाँ पर। नहीं करूंगा अभी, कर रहा हूं, रुक जाओ। अगले दो सालों के लिए हम लोग इसको पा सकते हैं यहाँ पर बड़े आराम से, अगले दो सालों के लिए हम लोग पा सकते हैं। तो देखो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, आपका देखो सिलेक्शन पोस्ट दस मई को आ रहा है form, Delhi police head constable सत्रह मई को आपका फॉर्म आ रहा है, mts का पेपर पांच जुलाई को है। तो इन सारी चीजों को फोकस करते हो आप जाओ और व्यू ऑफर्स पे जाके वाई चार सौ इकसठ कोड यहां पर लगा लेना। क्या लगा लेना मेरे दोस्तों, वाई चार सौ इकसठ कोड लगा लेना। और जैसे आप इसे अप्लाई करते हो आपको क्या मिल जाएगा, दो हजार रुपए में आपको SSC का महापैक मिल जाएगा, और वो भी बारह प्लस बारह। ये अभी चले जाओ, अभी ले लो, क्योंकि अभी ये कभी भी डबल वेल्टी खत्म हो सकती है, क्योंकि ये मदर्स डे के उपलक्ष्य में ये डबल वेल्टी आई थी, ये कभी भी आपकी खत्म हो सकती है। तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोग तुरंत जाएंगे। और अगर mts की केवल तैयारी करनी है तो mts का महापैक, और अगर आपको तैयारी करनी है किसकी, SSC के और एग्जाम्स की भी, चाहे वो सिलेक्शन पोस्ट हो, चाहे वो दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल हो, तो आप सभी लोग इसे ज्वाइन कर लीजिए SSC के महापैक को, ठीक है। तो चलिए आपसे मुलाकात होगी आपसे जल्दी ही, तब तक के लिए जय हिंद। और अगली क्लास है मैम की, तो आप सभी लोग वहां पहुंच जाएं। Thank you.
पहले इनकी पढ़ाता हूँ। गुरु आज क्या हुआ?
ना ना टॉपिक पढ़ा, कोई दिक्कत नहीं है।
मेरी मैं बता।